हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Sleepy Classes में। WeeklyDOSE of CURRENT AFFAIRS लेके आए हैं और आपको पता ही है हर वीक के सारे वीकली डोज हमारे कवर किए जाते हैं और वो वीकेंड पे आपको मिल जाते हैं। और ये कौन से डे से हैं? 28 जून से लेकर 4 जुलाई तक। ठीक है दोस्तों, तो without any further do start करते हैं। अब देखिए ये है टॉयकथॉन 2021, ये मैं पहले भी कवर करा चुका हूँ। अब ये न्यूज़ में क्यों था? ये न्यूज़ में इसलिए था कि आ, हमारे प्रधानमंत्री जी ने इन सब के साथ जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हुए थे उनके साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस करी थी, तो ये फिर से न्यूज़ में आ जाता है। और देखिए दोस्तों, जब भी कोई न्यूज़ चीज़ फिर से बार बार आ रही है तो उसके चांसेस बन जाते हैं किसमें, करंट अफेयर्स में पूछने के। ठीक है जी, टॉयकथॉन क्या है? I call upon the young leaders of our country to draw inspiration from our glorious cultural heritage. ये देखिए कल्चरल हेरिटेज पे बहुत ज़्यादा फोकस है। अब ये मैं बताऊंगा कि क्वेश्चन कहाँ से किस तरीके से बता बनाता है यूपीएससी या कोई भी और एग्जामिनेशन सेटर। ठीक है जी, cultural heritage for making games in India as also making games based on India. अब देखिए गेम्स इन इंडिया, देखिए गेम्स इन इंडिया तो मेक इन इंडिया से आ ही गया, गेम्स बेस्ड ऑन इंडिया। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है? ठीक है, नीचे तो हम डिस्कस करेंगे वाई दिस इज इंपॉर्टेंट. यहाँ से ना देखिए अब क्वेश्चन कैसे बनाएगा सेटर जो एग्जामिनेशन है, आपका क्वेश्चन आएगा आर्ट एंड कल्चर से। अब आप बोलेंगे सर आर्ट एंड कल्चर तो बहुत बड़ा है सर, उसमें क्या? आर्ट एंड कल्चर में स्पेसिफिकली ऐसी कौन सी गेम्स क्रीड़ाएं हैं, ठीक है जी, जैसे कि अगर आपका केरला की कौन सी गेम्स हैं, ठीक है जी, या कौन से एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं, तो आपको बेसिकली यहाँ से क्यू लेना पड़ेगा और आपको क्यू क्यू लेके आपको वो बनाना पड़ेगा कि कौन कौन से आपकी गेम्स हैं या बाकी सारी चीज़ें। ठीक है दोस्तों, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। टॉयकथॉन 2021 क्या है? टॉयकथॉन 2021 क्या है कि अब इसमें थोड़ा सा India despite being a home of many globally popular games like chess, ludo, snakes and ladders, it's not among leading developers and manufacturers of toys. देखिए अब आप है कुछ लोग हैरान भी हो गए, जैसे मैंने खुद पढ़ा था जब शुरू शुरू में, तो I was also like okay chess, देखिए बैडमिंटन भी हमारे ही कंट्री का बना हुआ है। ठीक है, अब देखिए इसमें ना क्या है कि इकोनॉमी से भी रिलेटेड ये काफ़ी ज़्यादा है। क्यों रिलेटेड है कि आपकी जो है, जो आपकी ग्लोबल टॉय मार्केट है, टॉय मार्केट है वो बहुत ज़्यादा आपका एक प्रोपोर्शन रखते हैं इकोनॉमिक्स का। ठीक है जी, तो इस पे टॉयकथॉन 2021 जो है वो हमने लॉन्च किया था। ठीक है जी, अब क्या है कि इसमें हम लीडिंग डेवलपर्स में से नहीं है। ठीक है जी, तो अब क्या है कि अंडर द आत्मनिर्भर भारत अभियान, अब हमारे आत्मनिर्भर भारत अभियान जो है, जो कि इनिशिएट किया गया था किसने, श्री मोदी जी ने करा था। ठीक है जी, उसके अंतर्गत टॉयकथॉन 2021 जो है, it was an idea conceived to challenge India's innovative minds to conceptualise novel toy गेम्स बेस्ड ऑन भारतीय सिविलाइजेशन, ठीक है जी। अब देखिए मैं जो जो चीज़ें पर ज़्यादा फोकस मार रहा हूँ वो आपके क्यूज़ हैं, ठीक है जी, क्यूज़ हैं टू वर्क ऑन इट, क्योंकि मुझे पता है कि हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा एस्पिरेंट्स हैं जो कि स्टेट सर्विसेज की भी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है जी, स्टेट सर्विस सिविल सर्विसेज की भी कर रहे हैं, यूपीएससी से भी जुड़े हुए हैं, EPFO से भी जुड़े हुए हैं, CDS से भी जुड़े हुए हैं और असिस्टेंट कमांडेंट से भी जुड़े हुए हैं। और दोस्तों आप सबको पता है इन सब में आर्ट एंड कल्चर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये प्रीलिम्स और मेंस में तो पूछा ही जाता है, ठीक है। तो ये आपके क्यूज़ हैं, ये टॉयकथॉन जो है एक बहुत बड़ा एक क्यू है आपके लिए कि आपको क्या पढ़ना है। अब देखिए भारतीय सिविलाइजेशन पे क्या है, history, culture, mythology and ethos पे है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट आ गया, तो आपका ये क्यू आ गया, ठीक है जी। अब 2021 टॉयकथॉन क्या है, एक इंटर मिनिस्ट्रियल इनिशिएटिव है। किसने करा है? Ministry of education innovation cell, ठीक है जी, ministry of education innovation cell with support from all India council for technically education, ठीक है जी, ministry of women and child development, ठीक है जी, ministry of commerce and industry, ministry of medium small and enterprises, ठीक है जी, ministry of textile, ministry of information and broadcasting. अब देखिए जब इतनी ज़्यादा मिनिस्ट्रीज इसमें इन्वॉल्व हैं तो इसकी महत्वता कितनी ज़्यादा हो जाती है, कितने ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है जी। अब वो इंपॉर्टेंट क्या है वो देखते हैं। देखिए इंडिया की जो टॉय मार्केट है ना वो अभी कितनी है, 1.5 बिलियन यूएस डॉलर्स है, ठीक है जी, which is primarily dominated by imported toys. आपको पता होगा कि देखिए आप चाइनीज़ जो हैं, Chinese are very very good at making toys, इनके टॉयज़ का कोई जवाब ही नहीं है, ठीक है जी। और कभी आप मतलब हेमलीज़ वगैरह में भी जाएंगे, अभी तो अंबानी जी ने ले लिया है, ठीक है जी, हेमलीज़ में भी जाएंगे जो भी है, तो यूल सी कि यार टॉयज़ में तो मतलब एक से एक बढ़ के टॉयज़ आजकल तो वॉइस रेप्लिकेटेड टॉयज़ है कि छोटा बच्चा बोलता है हेलो हेलो तो वो भी उसको कॉपी करता है, ठीक है। अब क्या है, moreover the majority of these toys do not represent Indian heritage, ठीक है जी। वही चीज़ देखिए चाइना में बना है तो इंडियन हेरिटेज क्यों करेगा। आप देखिए जब मैं छोटा था तो हमारे ना लट्टू आते थे, लट्टू इज़ लाइक स्पिनिंग टॉप। अब कहने को तो ये स्पिनिंग टॉप है बट इसके पीछे ये साइंटिफिक टॉय भी कह सकते हैं इसमें, ठीक है जी, मतलब कि वो काफ़ी ज़्यादा साइंस भी लगी हुई है, ठीक है। अब आज का जो करंट अफेयर है उसको आप ज़्यादा एक डिस्कशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखिएगा, ठीक है जी, मतलब ऐसे मत देखिएगा कि हाँ ठीक है कि ये सर इतना ज़्यादा क्यों खींच रहे हैं। देखिए आपका जो मेंटल फैकल्टीज़ हैं उनको ओपन करना ज़रूरी है, डिस्कशन करना ज़रूरी है, क्योंकि देखिए दोस्तों इंटरव्यूज़ में इस तरीके के क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, तो डिस्कशन इंपॉर्टेंट, ठीक है जी।
अब इंडियन हेरिटेज को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं और सिविलाइजेशन और वैल्यू सिस्टम को भी नहीं करते हैं। क्यों करेंगे, बाहर के बने हुए हैं, ठीक है जी। अब ये टॉयकथॉन 2021 क्या है, एक यूनिक अपॉर्चुनिटी है। अपॉर्चुनिटी किसके लिए है? स्टूडेंट्स के लिए है, टीचर्स के लिए है, स्टार्टअप्स के लिए है, टॉय एक्सपर्ट्स प्रोफेशनल्स के लिए है। किस लिए? To submit their innovative toys games concept and win large number of prizes worth of 50 lakh रुपए। तो देखिए काइंड ऑफ ये 50 लाख रुपए बहुत ज़्यादा है। तो मतलब ये एक आपका हैकाथॉन है और सबके लिए ओपन है, student, teacher, startups, toy expert, professional, सबके लिए। अब विनिंग टीम्स जो है, winning teams efforts will be made to commercialise the exceptional toy concept, ठीक है जी, will support from industry and investor. तो मतलब देखिए आपको तो एक तो प्राइज मनी मिलेगा ही, उसके साथ आपको कमर्शियलाइज भी करेंगे, ठीक है जी। अब टॉय गेम कॉन्सेप्ट जो है वो Indian civilization, heritage, cultural mythology, history, ethos, technology, ethnicity, national heroes, important events पे बनेगा, ठीक है जी। और ये क्या करेगा, पॉजिटिव बिहेवियर और गुड वैल्यूज, संस्कार पे भी करना चाहिए। ऑब्वियसली हमें अपने रूट्स के साथ जुड़ना बहुत बहुत ज़रूरी है, ठीक है जी। अब अ, हमारे टाइम पे क्या होता था, देखिए बच्चे जो होते हैं ना, बच्चों के लिए टॉयज़ जो हैं वो अपने इमेजिनेशन से बनते हैं। जैसे गांव में अगर आप ही आप चले जाएंगे, और इनफैक्ट मैंने भी किया हुआ है कि हम गौड़ी मिट्टी लेते थे, we use to take गौड़ी मिट्टी, और उससे हम ना मतलब वो चकला बेलना, ठीक है जी, और किचन यूटेंसिल्स बनाते थे। अभी तो आपका घर घर खेलने वाला कॉन्सेप्ट, क्योंकि न्यूक्लियर फैमिली आ गई हुई है तो इतना नहीं है, लेकिन हम सब बच्चे ना मतलब इकट्ठे होते थे और चकला बेलना इस टाइप से बनानी, या फिर गुल गल्ली डंडा हो गया, ठीक है, देखिए वो मतलब these are things that are there in the villages still prevalent है। तो ये उस तरीके से है कि उस संस्कार की बात कर रहे हैं, ठीक है जी। और इसमें साथ साथ क्या है कि स्पेशली एबल्ड या दिव्यांग चिल्ड्रन के लिए भी रखा हुआ है, ठीक है जी, क्योंकि बच्चे तो बच्चे ही हैं, अब उनकी कोई भी एबिलिटी डिसेबिलिटी है तो वो उनको बचपन को तंग नहीं करना चाहिए, ठीक है जी, वो उनको एक ड्रॉबैक नहीं होना चाहिए, उनको भी इंजॉय करने के लिए चाहिए, तो इसके लिए भी एक फोकस है। और इसमें क्या है, फिजिकल और मेंटल फिटनेस को बूस्ट करना है। अब कुछ कुछ तरीके के इस टाइप इस, इस टाइप के टॉयज़ होते हैं, जैसे कि आपने एक तो सॉल्विंग क्यूब होता है, ठीक है जी, उसके वो उस तरीके से होता है कि दिमाग लगाना पड़ता है, ठीक है जी, मतलब आपके वो एक कलर होते हैं, I don't know क्या रूबिक क्यूब बोलते हैं शायद, ठीक है जी, इस टाइप के भी हम टॉयज़ बना सकते हैं। और eco friendly, indigenous, non hazardous and recycled material पे होना, तो मतलब it is like a very utopian concept of toys, ठीक है जी। और इसमें वैदिक मैथ्स को इम्पोर्टेंस बढ़ाई गई है। दोस्तों देखिए मैथ्स में वैदिक मैथ्स का बहुत इंपॉर्टेंस रहता है। I don't know how many people have known this, but आपकी जो कैलकुलेशंस हैं जैसे कि 22 इंटू 22 वो मतलब क्रॉस करके इस तरीके से करते हैं, और it's like shortcuts, मतलब it's really very important, मतलब आपको कैलकुलेटर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है, ठीक है। तो वैदिक मैथ्स के लिए भी है। फिर उसमें क्या है कि एनकरेजिंग National unity and respecting cultural diversity, this is really very important, ठीक है जी। और supporting mission like Swachh Bharat, Beti Bachao Beti Padhao, environment conservation, ठीक है जी, environment conservation, climate change, digital India, skill India, एक भारत श्रेष्ठ भारत। अब देखिए ये सारे के सारे आपके क्या हैं, क्यूज़ हैं। क्यूज़ क्या हैं आपको ये देखिए, ये पढ़ना है, डिजिटल इंडिया के बारे में पढ़ना है, स्किल इंडिया के बारे में पढ़ना है, श्रेष्ठ भारत एक भारत के बारे में पढ़ना है, ठीक है जी, ये सब है। अब इसके साथ साथ क्या है, rediscovering redesigning traditional Indian toys, ये भी करना है हमें इसमें, ठीक है जी। इसका बेसिक एम क्या है, और टॉयज़ फॉर पेडागॉजी भी है, ठीक है जी। इसका मतलब क्या होता है, for teaching students concept in maths, science, languages, social sciences etcetera, मतलब कि बेसिकली इनोवेशन पे ज़्यादा ध्यान दिया गया है, ठीक है जी, इनोवेशन पे ज़्यादा ध्यान दिया है। अब डिज़ाइन का क्या है, design should confine to basic toys, मतलब बेसिक टॉयज़ होने चाहिए, गाइडलाइंस दी हुई हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, ठीक है जी। और ये जो है ये मैंने वहाँ से उठा लिया था, click to link to the view the gazette notification, ठीक है जी, ये आई हैड कॉपीड इट, ठीक है जी। तो आपको अगर ये चाहिए तो मैं कमेंट बॉक्स में आपको ये दे दूंगा, लेकिन अब इसका कोई फ़ायदा है नहीं क्योंकि ये जनवरी में इट वाज डन, तो I don't think so required, ठीक है जी। चलिए अब आते हैं, अब आते हैं ration, ration card reforms so far, ठीक है जी। राशन कार्ड सो फार क्या है कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट करा है सारे स्टेट्स और यूटीज़ को to implement one nation one ration card system, but इसको हम थोड़ा पढ़ते हैं कि क्या है, ठीक है जी। अब what is one nation one ration card? One nation one ration card क्या है कि ये O, O N O R C scheme जो है ये एम करती है at enabling migrant workers and their families members to buy subsidized ration from any fair price shop anywhere in India. पहले ऐसा होता था कि जी आप जहाँ पे रजिस्टर्ड हैं, जहाँ के वोटर हैं, राशन कार्ड बना है वहाँ का है, लेकिन अब ये O N O R C जो है मतलब कहीं से भी ले सकते हैं। और ये किसके अंतर्गत आता है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013, ठीक है जी। अब क्या है, जैसे कि फॉर एग्जांपल एक, फॉर इंस्टेंस एक माइग्रेंट वर्कर जो है, मतलब मान लो एक बस्ती डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तर प्रदेश से है, he will be able to access PDS benefits in Mumbai, ठीक है जी। ऑब्वियसली आप यूपी से मुंबई आए हो तो आपको वो कर सकते हैं, ताकि वो कहीं पे भी जाए अपने अ, अ, साधन के लिए, काम करने के लिए, तो उसको अपने वो सारे उस झमेले में नहीं पड़ना पड़ेगा, ठीक है जी। While the person can buy food grains as per his or her entitlement under NFSA at the place he or she is based, members of his family can still go to their ration uh, dealer back home. अब देखिए ये कितना अच्छा कॉन्सेप्ट है। देखिए फॉर एग्जांपल uh, ये राशन कार्ड है और इसमें एक दो तीन चार पाँच करके मेंबर्स का दिया हुआ है, ठीक है। अब ये तीन मेंबर्स जो हैं यूपी में हैं, एक मेंबर जो है मुंबई में। अब मुंबई वाला भी राशन कार्ड, राशन ले सकता है राशन शॉप से, और ये तीन जो हैं ये यूपी में बैठे अपने नाम से ले सकते हैं। इसीलिए one ration one nation one ration card का बोला गया है। अगला पॉइंट क्या है? To promote this reform in archaic public distribution system the government has provided incentives to states. ठीक है जी, मतलब कि स्टेट्स को इंसेंटिव्स दिए हुए हैं ताकि ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एक प्रॉपरली हो जाए। और centre had even set the implementation O N O R C as pre condition for additional borrowing by states during COVID nineteen pandemic last year. तो पिछले साल एडिशनल बोरोइंग भी अलाउ करी थी, ठीक है जी। अब एटलीस्ट सतारह स्टेट्स जो हैं which implemented O N O R C reform were allowed to borrow an additional सैंतीस हज़ार छः सौ करोड़ इन दो हज़ार बीस इक्कीस फिस्कल ईयर, ठीक है जी। अब O N O R C काम कैसे करता है उसके बारे में जानते हैं। अब ये है, ये बेस्ड है technology that involves details beneficiary ration card, मतलब ये राशन कार्ड में जो जिसको भी मिलना है उसके लिए आधार नंबर, ठीक है जी, और इलेक्ट्रॉनिक पॉइंट ऑफ सेल्स। पहले क्या होता था जी, आपका कार्ड के हिसाब से होता था, ठीक है जी। अब क्या है, आपका आधार कार्ड और राशन कार्ड लगता है, आप अंगूठा लगाते हो और वो सीधे पॉइंट ऑफ सेल से हो जाता है, ठीक है जी। अब सिस्टम क्या है, this system identifies a beneficiary through biometric authentication, जो अभी मैंने बात करी है, on E P O C devices at the fair price shop, ठीक है जी। अब सिस्टम जो है it runs with the support of two portals, अब दो पोर्टल्स के हिसाब से काम करता है, ठीक है जी। Integrated management of public distribution system, ठीक है जी, ये इसकी वेबसाइट है, और अन्न वितरण, अन्न वितरण, ठीक है जी, अन्न वितरण मतलब कि डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ अन्न, ठीक है जी, which is host of all the relevant data. तो इन दो, ये जो दो हैं, दो पोर्टल्स हैं। अब जब राशन कार्ड होल्डर जो है वो फेयर प्राइस शॉप पे जाता है, ही और she identifies himself और हरसेल्फ थ्रू बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन, ठीक है जी, मतलब वो अंगूठा लगाता है और उसका आधार कार्ड तो है ही, तो उसका सारा पता चल जाता है, ठीक है जी। और उसका जो रियल टाइम डिटेल्स है वो आ जाती है अन्न वितरण पोर्टल में, ठीक है जी। जैसे ही राशन कार्ड डिटेल वेरीफाई हो जाती है, डीलर जो है बेनिफिशियरी को इंटाइटलमेंट दे देता है, वो जितने भी आपके जो पैसे लगने हैं, ठीक है जी। अब जो आपका अन्न वितरण पोर्टल है वो एक रिकॉर्ड है किस चीज़ का, इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन, ये इंटर डिस्ट्रिक्ट और इंटर डिस्ट्रिक्ट के लिए, और I M P D portal recorder जो है वो इंटर स्टेट ट्रांजैक्शन के लिए है, ठीक है दोस्तों। चलिए अब आते हैं national council of applied economic research. देखिए दोस्तों, अब यूजुअली हमने ना कई बार न्यूज़ पढ़ी होती कि इंडिया की जीडीपी जो है इतनी आएगी, इतनी आ रही है, इतनी जाएगी, इतनी आ रही है, ठीक है जी। अब ये National Council of Applied Economic Research, इसके बारे में हमें जानना है। क्यों जानना है? बहुत बार आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं कि हाँ जी आपका वीट रिसर्च ऑफ इंस्टीट्यूट कहाँ है, क्या है, आपका rice rice research of institute कहाँ है, आपका मशरूम इंस्टीट्यूट कहाँ है, या फिर आपका आइसर क्या है, मतलब इस टाइप से ना आपके पूछ लेते हैं। लेकिन ये क्या है इसके बारे में जानते हैं। National Council of Applied Economic Research ये क्या है? अब देखिए 1956 में बना था, ठीक है जी, ये वेबसाइट से ली गई है सारी इन्फॉर्मेशन। एन जो है ये इंडिया की oldest and largest independent non profit economic policy research institute है, ठीक है जी। अब देखिए कितना ज़्यादा महत्व है इसका कि 1956 से बनी हुई है। Six decades in the life of nation is a long time, ठीक है जी। It is even longer in the life of an institution, ठीक है जी। तो ये मतलब कितने सिक्स डिकेड से चले हुए हैं, ठीक है जी। अब ये एक प्रॉमिस ऑफ एनसीआर क्या है, इसका प्रॉमिस क्या है? To ask the right question, gather good evidence, analyse it well and share the result widely as endured. मतलब कि ये एनालिसिस करते हैं सारी चीज़ों पे और क्वेश्चंस भी पूछते हैं और एविडेंसेस करके उसको एनालिसिस दे के करते हैं। India has achieved much and much remains undone, मतलब कि इसका काम जो है बेसिकली एक तरीके से सोशल ऑडिट भी कह सकते हैं, सोशल ऑडिट या फिर एक इकोनॉमिक ऑडिट के इंस्टीट्यूट की तरह भी हम देख सकते हैं, इंस्टीट्यूशन की तरह देख सकते हैं, ठीक है जी। अगला पॉइंट क्या है, as the economy has change so has the NCAER to continue to help understand India rapid economy and social transformation, ठीक है जी। As newer and more complex economic challenges emerge, NACR will have to do more and more to keep its promise to do well. NACR promise renewed, ठीक है जी। इनकी जो नई चीज़ें भी चेंज हो गई हैं। अब अब इसकी जो क्या क्या चीज़ें चेंज हुई हैं वो फोर थीमेटिक एरियाज पे काम करता है। किस पे? Growth, macro, trade and economic policy, ठीक है जी। Investment climate, industry, infrastructure, labour and urban, agriculture, rural development, national resources and environment, poverty, equity, human development and consumer, ठीक है जी। अब ये चार पॉइंट्स इंपॉर्टेंट क्यों हैं? ये आपके चार पॉइंट्स जो हैं ऐसे पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। क्यों है? क्यूज हैं आपके। मैंने आज आपको स्टार्टिंग में ही क्या बोला था, आपके जो जितने भी आज करंट अफेयर्स हो रहे हैं वो क्यूज हैं। अब देखिए growth, macro, trade, economic policy, अब इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि इसके क्वेश्चंस आपके प्रीलिम एग्जाम में कम पूछे जाते हैं, मेंस में ऐसे में बहुत ज़्यादा पूछे जा सकते हैं कि इंडिया का इन्वेस्टमेंट क्लाइमेट किस तरीके से है, इंडस्ट्री का क्या है, इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या है, या फिर for example human development index का क्या है। जैसे कल मैंने एच डी आई पे आपको बताया था कि हमारा रैंक कितना आया है, ठीक है जी।
उस तरीके से यहाँ से आपके आते हैं क्वेश्चन। अब फोकस क्या है एनसीआर वर्क का in these areas is on generating and analysing empirical evidence to support and inform policy choices. ठीक है जी, इस पे काम करते हैं। It is also one of the handful of the think tanks, ये थिंक टैंक की तरह काम करता है ग्लोबली। वो किस लिए? That combines rigorous analysis and policy outreach with deep data collection capability specially for household service. तो देखिए आप कहते देखिए किसी भी कंट्री में आर एंड डी जो है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट बहुत अच्छा है, और उसमें आपके सोशल ऑडिट्स हो गए, इकोनॉमिक ऑडिट्स हो गए, या फिर आपके थिंक टैंक्स इस तरीके के जो हैं वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि आपकी इसकी जो रिपोर्ट्स आती हैं या रिसर्च जाते हैं, सर्विस जाते हैं, वो नीति आयोग भी कंसीडर में करता है और गवर्नमेंट भी इसकी चीज़ों को करती है। क्यों करती है? देखिए सिक्स डेकेड्स ऊपर लिखा था, six decades is a not less time for any country, तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब आते हैं, ये देखिए हमारे क्या है सीबीएसई और National Payment Corporation of India, ये न्यूज़ में क्यों था, अब ये न्यूज़ में क्यों था इसके बारे में देखते हैं। अब सीबीएसई ने क्या किया है, introduces financial literacy booklet for student curated by NPCI. अब देखिए सीबीएसई और एनपीसीआई ने मिलके ये किया हुआ है। ठीक है जी। अब नेशनल पेमेंट ऑफ कॉर्पोरेशन और सीबीएसई ने क्या किया है, एनपीसीआई ने क्या किया है, it joined hands to introduce a financial literacy curriculum, किसके लिए, स्टूडेंट्स ऑफ क्लास सिक्स्थ। तो ये है न्यूज़ हमारी। ठीक है जी। अब फाइनेंशियल लिटरेसी टेक्स्ट बुक जो है it is launched as a part of new elective financial literacy subject that will enable students to have an understanding of basic financial concept at preliminary stage of their education. सही भी है, होना भी चाहिए। ठीक है जी, इकोनॉमी में। ठीक है, तो अब ये जो टेक्स्ट बुक है ये क्या क्या है, क्रूशियल टॉपिक्स कवर करती है। किससे रिलेटेड, फाइनेंशियल अवेयरनेस से रिलेटेड क्रूशियल टॉपिक्स जो है वो कवर करती है। कौन कौन से, starting from team work, basic financial concept to banking. ठीक है जी, basic concept to financial of banking, concept to banking, security, modes of digital payment such as UPI, cards, wallets and more. और देखिए इसका रीज़न क्यों है, देखिए फाइनेंशियल के फाइनेंसेस के बारे में तो पता ही होना चाहिए। देखिए अब क्या है कि जब भी आपका डिजिटली हम किसी भी चीज़ में अग्रसर होते हैं तो हमारे जो यंग चिल्ड्रन हैं वो बहुत चीज़ों को जल्दी कैच कर लेते हैं। ओल्डर जनरेशन को थोड़ी प्रॉब्लम रहती है, लेकिन यंग चिल्ड्रन जो है बड़ी जल्दी कैच कर लेते हैं। और यंग माइंड्स जो हैं वो इन्फ्लुएंस करते हैं हमारे ओल्डर पीपल को, बिकॉज दे इंटरैक्ट. ठीक है, एक सपोज एक आ, दस साल का बच्चा अपने साठ साल के दादाजी को बता रहा है कि दादाजी यूपीआई कार्ड क्या होता है, कि आपको कभी भी पैसे देने के लिए आपको मैसेज नहीं आएगा, आपको जो है वो ऑथेंटिकेशन पिन कैसे देना है। इस तरीके से अगर वो चीज़ें अपने दादाजी को बताएगा, क्योंकि उसने एक बुक में पढ़ी हुई है, अपने फाइनेंशियल इस पे पढ़ी हुई है, तो दादाजी will be you know educated. One thing. Second thing क्या है कि हम उनको इकोनॉमिक्स में और ज़्यादा अच्छे तरीके से स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं। उसका सपोज़ वो 10 साल का बच्चा अभी इस चीज़ को पढ़ रहा है और उसका इकोनॉमिक्स में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट आ जाता है और आगे चल के वो इंडियन इकोनॉमिक सर्विसेज में आ जाता है, ठीक है जी, या फिर वो एक बहुत ही अच्छा फाइनेंशियल एडवाइज़र बन जाता है, या वेर वेरियस पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो इसलिए start when they are young. Okay, अब क्या है, it entails the origin of banking. ये देखिए बैंकिंग की ओरिजिन पे आता है, transition from coins to paper money, ठीक है जी, टाइप्स ऑफ बैंक्स, ठीक है जी, major operation, service carried out by banks. अब देखिए, अब 10-12 साल के बच्चे को अगर ये चीज़ें अभी से पता चल जाएंगी तो he will be more into the worldly affairs, ठीक है जी। जैसे कि फॉर एग्जांपल, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, my father made me open a bank account when I was in 10th standard, ठीक है जी, और उस टाइम पे मुझे नहीं पता था कि बैंक कैसे, अकाउंट कैसे खुलता है। ऑब्वियसली मैं 18 ईयर से नीचे था, तो जब मैं बैंक में फर्स्ट टाइम गया तो the bank people were very very nice, ठीक है जी, उन्होंने प्रॉपरली बताया। और वो उसका रीज़न क्या था, देखिए नॉर्मली आप बैंक में जब जाते हैं तो वहाँ पे आपको एक, एक अडल्ट मिलेगा, तो एक्सपेक्टेड ही होता है कि सब कुछ सबको पता है, लेकिन जब छोटा बच्चा जाता है तो उसको प्रॉपरली चीज़ें बताते हैं। तो मैं जब अपने 10th क्लास में गया था तो मुझे बहुत सी चीज़ें पता चल गई थी। तो सिमिलरली ये catch them when they are young, तो उनको जब पहले पता चल जाएगा तो it really helps a student, ठीक है जी। अब ये जो टेक्स्ट बुक है ये एलिसिडेट करती है significant role of RBI, government of India providing an impetus to digital payment movement. देखिए कितना ज़्यादा अच्छी चीज़ है, मतलब अगर ये चीज़ें हमारे टाइम पे होती तो you know और ज़्यादा अच्छा होता, but nevertheless we are growing, ठीक है जी। अब for from core concept like currency, banking, savings, investment to advance concept like I M P Us, U P I, U S S D, N A C, P O C, M P O S, Q R codes, A T Ms. अब देखिए, देखिए दोस्तों, इनमें से आ, कुछ कॉन्सेप्ट तो मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। और देखिए ये अभी हम एक सिक्स्थ क्लास के बच्चे को होगा तो कितने स्मार्ट हो जाएगा। तो ये this is a very very good thing. और इससे क्या है that that a child might find useful in later stages of life, जिसके बारे में मैंने अभी डिस्कस किया था, ठीक है जी। अब building upon the context of mode of digital payment, the book elaborates the role of UIDAI, ठीक है जी, और importance of Aadhaar and Aadhaar enabled payment system. देखिए दोस्तों ये चीज़ें हमने यूपीएससी की प्रिपरेशन के टाइम पे पढ़ी थी, कोई पढ़ता ही नहीं है, ठीक है। तो अभी ये सिक्स क्लास में जब हो जाएगी तो देखिए कितना ज़्यादा एम्पावर हो जाता है बच्चा, ठीक है जी। अब complete with activities, attractive illustrations and practice exercises, the text book can be accessed online on CBSE website as well. तो this is very good. NPCI has also been working for course curriculum with CBSE for class 7th and 8th. तो ठीक है, अब, अब इसके साथ आपको एडिशनल होमवर्क है, national, national एजुकेशन पॉलिसी जो है हमारी उसके बारे में आपने पढ़ना है। तो ठीक है दोस्तों, ये था आज का हमारा daily WeeklyDOSE of CURRENT AFFAIRS। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया हो। ठीक है, आपको थोड़ी सी ये मैं जब भी अपनी वीडियोस बनाता हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने स्टूडेंट्स के साथ वार्तालाप कर रहा हूँ, उनसे बात कर रहा हूँ कि किसी चीज़ के बारे में आज हमने डिस्कस करा है। ठीक है जी, यहाँ पे हमने ऐसा नहीं है कि चीज़ें खानी और कहीं जाके उल्टी करनी है, उसको कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से समझना है ताकि वो ब्रॉडर बेस पे हमें समझ आए। इसी के साथ मैं चलता हूँ। आई होप आपका संडे बहुत अच्छा गया हो, वीक आगे आ गया हो है। पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए, हाइड्रेटेड रखिए अपने साथ। Take care, bye bye.